सब्सक्राइब दिपक सरकाइब शुकर गुजार हो क्यों उन्होंने जिन्दकी भरने खत्म होगा लेकिन जो दिया है वो सोने से भी बहुत कुछ बढ़ा दिया है वो इसके लिए हम उनके आभर गये है सकाई तीन वस्ता घर पढ़ ले पानी भर ले और ती तीन चार वस्ता ते यह दोन बाई को तैम चागाड़े है ते अपन गे ले पाने अपने दोस्तों इस वक्त मैं हूँ चिपलुन के मजरेकासी गाओं में और अगर मेरे पीछे आप देखेंगे तो उदर पूरा एक माका भीषी तो और पोर है गがरीन धोन और तो पुरा माकान जो है पूरा गए पूरा दोस्त हो गया है यह मेकिंग दा डिफरेंस की टीम यहांपे पोंच है और यह तक मदद करने के लिए अब उस घर में making the difference की टीम जो है राशन पहुचा रही है दोस्तों ये जो है न रूंगते खड़े कर देने वाला आदमी तिनका तिनका जोड़ करके अपना घर बनाता है और ये देखे ये पूरा घर बारिस में तबा हो गया बाड में तबा हो गया ये य ये लोग रहने को मझबूर है अब जितनी मदद हमसे हो पारी हम कर रहा है उनके दोस्तों मैं इतना ही कहूंगा कि जो चिपलून में है ये ऐसा इकलोता घर नहीं है ऐसे कई जगे पे जो है यहां पे कई घर तबाः हो गए हैं अब इनके मुँँ से आवाज तक नहीं निकल रही है क्या निकलेगा दिखाने का मकसद यही है कि यहां की सरकार से भी मैं अपील करूंगा यहां के सक्षम लोगों से भी मैं अपील करूंगा और Making the Difference के दीपक व पसाने में जो मदद आप लोग कर सकते हैं वो कीजिए आम लोगों से भी ये कहूंगा कि अगर आप लोग भी चिपलुन गौव में इस तरह के घर जो पूरी तरह से उजड़ गए हैं अगर उसके आप कुछ मदद कर सकते हैं तो जरूर करें मेरे रोंग्टे खड़े हो गए ये अगर मैं लेफ्ट साइड दिखा हूँ और इधर दिखा हूँ तो ये सब में पूरा कितना पानी आ गया था एकदम पूरा 12 फिट पानी था आप ये देखें ये जगे में 12 फिट पानी बोलो तो किसको बोलते हैं अगर 12 फिट पानी आया तो आप समझें कि एकदम ये जो है ना नदी बन गया होगा बोट से लोग जा रहे होंगे वो मंजर आपने देखा भी होगा और आज ये उजड़ा हुआ घर मुझे देख करके बहुत दुख हो रहा है ये देखे हर तरे हर चीज था इस घर में हर चीज था और आज कुछ भी नहीं है अगर इधर दिख तो उनको जो मेकिंग दे डिफरेंस राशन वगरे से जो मदद कर पा रही है वो कर रही है और घर बनाना तो अब ये थोड़ा सब सही होगा तो लोगों की मदद से सरकार की मदद से साइद जो है फिर से इनका घर बस पाए बहुत ही दुख हुआ दोस्तों चिपलुन में इस तरह की जो है बाते देख करके मेरे पास सब्द नहीं है मैं क्या कहूं जो भी नजारा मुझे दिख रहा है मैं आप लोगों के सामने ले करके आ रहा हूं और उपर वाले से दुआ करता हूं कि इस तरह से फिर से कोई आपदा ना आए और इस तरह से किसी का घर दोस्तो इस वक्त मैं मंदिर परिश्टर में हूं और यहां पर मेकिंग दा डिफरेंस की टीम जो है करीबन एक सो बीस फैंबली को मदद पहुंचाने के लिए पहुंची है जिसका सामान यहां पर जमा हुआ है आँची त्या दिश्वेजे 22 जुलेल आँची सगीजघर पाना खली होती आणि जैनकी स्लैप चे घर होती ते वरती स्लैप और ठाइलेवे आणि जैनकी पतर होती ते माला वरती बसलेरेग पा यह जो मदद पहुंच रही है, यह कौन लोग मदद पहुंचा रहे है? यह जास्ता हमारा संस्ता है, तो जो बाड आया, जो अबदा आया, उससे लोग सुरक्षित किसी नखिसी तरह से निकले, और इसमें जो मदद पहुंच रही है, वो संस्ताएं पहुंच रही है, और अगर मैं एक संस्ता की बात करूं, तो दिपक विस्व करमा जी हमारे साथ ह यहां पे यह अपनी पूरी टीम को ले करके यहां पे पहुचे हुए है। टीम खड़ी होके काम कर रही है और लोगों तक महुचा रही है और ऐसे चिन्नित कर रही है जो जो लोग परिवार में जो जो इनकी तकलीफ है उन लोगों को ही हम सामान पहुचाने में कोशिश कर रहे है। और एक दूसरे की मदद से ही जो है लोग को राहत मिल पारिये उसी तरह से बाड़ की जो आफदा आई उसमें भी समाज में सरकार से ज़्यादा मैं यह कहूँगा है वापस की अभी इन्होंने भी कहा कि सरकार से ज़्यादा अगर कोई मदद कर पा रहा है तो छोटी छोट कपड़े लाये है इन्होंने प्लेट लाया है ग्लास लाया है यह सब कुछ ला करके यहां पे दिया है राशन लाया है कपड़े लाया है चादर लाया है क्योंकि लोगों को जो है अभी तो लोगों के पास कुछ भी नहीं है जिनका सब कुछ उजड़ गया है उनके लिए बहुत कीमती है और ऐसे में ऐसी संस्थाने आकर के मदद की है इसका तहे दिल से मैं भी सुक्रियादा करता हूँ तैंक यू सो मच इसके में कीदा चेहbare कर दो के जिल एवान डर में आकर का जागो है शूसर realizing तैंज में कीमot आकर के मैं आकर की चाहँगीज और प técnica काम ही ऊूसरी दूसरी के वाकर का कैमा यूसरी अूसरी नूसरी झाल झाल